जय हिंद। आज हम लोग पढ़ने वाले हैं एलपीजी, न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी। इसकी ज़रूरत क्यों पड़ी, वन बाय वन पढ़ने वाले हैं हम लोग और पढ़ेंगे इसमें एक एक टर्म्स को। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले क्या रीजंस थे इकोनॉमिक रिफॉर्म्स का? सबसे पहला रीजन था poor performance of public sector. जो हमारी जितनी भी गवर्नमेंट कंपनियां थी उनकी बहुत ही ख़राब परफॉर्मेंस था, इनकी टर्नओवर बहुत ही ख़राब थी और हर साल लॉस फेस कर रही थी। नेक्स्ट पॉइंट है हमारा deficit in the balance of payment. हमारे इंपोर्ट अधिक हो गए थे और हमको जो पेमेंट करना था इन फॉरेन करेंसी में बहुत अधिक हो गया था। इन्फ्लेशनरी प्रेशर, हमारे देश के अंदर जो गुड्स और सर्विसेज की प्राइस थी बहुत ज़्यादा हाई हो गई थी और इस कारण महंगाई बहुत ज़्यादा बढ़ गई थी। Fall in the foreign exchange reserve, हमारे पास जो रिजर्व हुआ करते थे फॉरेन एक्सचेंज वो बहुत ही कम हो गए थे क्योंकि हमारे इंपोर्ट बढ़ने की वजह से। ह्यूज बर्डन ऑफ डेप्ट, हमारे पास जो लाइबिलिटीज़ थी, उधारी थी वर्ल्ड बैंक का, बहुत अधिक हो गया था। इनएफिशिएंट मैनेजमेंट, हमारी जो मैनेजमेंट थी, जो फाइनेंशियल मैनेजमेंट थी वो इनएफिशिएंट थी, काबिल नहीं थी, अच्छे से हमारे रिसोर्सेज को, हमारे फाइनेंस को मैनेज नहीं कर पा रही थी, जिसकी वजह से हमें न्यू इकोनॉमिक रिफॉर्म्स की नेसेसिटी हुआ। और इसको हम लोगों ने क्या किया, कब लॉन्च किया, चलिए पढ़ते हैं आगे। New economic policy introduce in 1991 में हमने क्या किया था, न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी इंट्रोड्यूस किया था to improve the productivity and profitability of economy and the make its globally competitive. Productivity और प्रॉफिटेबिलिटी दोनों बढ़ाने के लिए और global लेवल पे कंपटीशन फेस करने के लिए हमने क्या किया, न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी बनाया 1991 में। The new economic policy can be broadly classified into two categories. दो कैटेगरीज में हमने क्या किया, इसको क्लासिफाइड किया है। पहला है स्टेबलाइजेशन मेजर्स एंड दूसरा है स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स। स्टेबलाइजेशन मेजर्स हमारे जो शॉर्ट टर्म मेजर्स थे, जिसका मेन एम था जो हमारे बैलेंस ऑफ पेमेंट थे उसको हटाना, इंपोर्ट को कम करना और एक्सपोर्ट को बढ़ाना, शॉर्ट टर्म के लिए था। दूसरा इसमें था कंट्रोल द इन्फ्लेशन, महंगाई को कम करना। और स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स मेजर्स में था लॉन्ग टर्म। हम लॉन्ग टर्म को लॉन्ग लॉन्ग टर्म के बारे में पढ़ेंगे हम लोग। LPG, liberalisation, privatisation and globalisation, ये तीन चीज़ को हम लोग डिटेल्स में पढ़ेंगे, क्या इफेक्ट आया हमारे इकोनॉमी के अंदर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं liberalisation. Liberalisation means removing all unnecessary control and restrictions like permits, license.
Protectionist duties, quotas etcetera, यानी जितने भी हमारे अननेसेसरी चीज़ें थी उसको हमने क्या कर दिया, हटा दिया। जितने भी अननेसेसरी रिस्ट्रिक्शन थे हमने क्या कर दिया, उसको हटा दिया। अपनी इकोनॉमी को थोड़ा सा रिलैक्स किया, डायनेमिक बनाया। और क्यों किया? Because to decrease डेब्ट burden of the country. हमारे डेप्ट इतने अधिक हो गए थे उसको कम करने के लिए, क्योंकि अगर लिबरल होंगे, अधिक से अधिक हमारे इंडस्ट्री खुलेंगे, जीडीपी बढ़ेगी और हमारा थोड़ा सा डेप्ट बर्डन कम। नेक्स्ट है to expand the size of the market, क्योंकि पहले इतनी रिस्ट्रिक्शंस थी कि बिना परमिशन के हम कोई इंडस्ट्री नहीं खोल सकते थे। अब उसको लिबरल कर दिया गया, इजी कर दिया गया। अब हमारे देश के अंदर इंडस्ट्रीज, स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज खुलने लगी और हमारे मार्केट की साइज इंक्रीज होने लगी। To increase the competition among the domestic industry, पहले बहुत सारी कम कंपनियाँ होने की वजह से बहुत ज़्यादा कंपटीशन नहीं था, लोग मनमानी करते थे, मोनोपोली चलाते थे, जितनी मन करते थे प्राइस अपने आप एस्टिमेट कर देते थे, फिक्स कर देते थे। बट जब हमारा Liberalisation आया, बहुत सारे कंपनियाँ खुलने लगी, लिबरल पॉलिसी हो गई, हर एक लोग जिनको इच्छा होती थी बहुत आसानी से कंपनी इंडस्ट्री बैठाने लगे, कंपटीशन तैयार होने लगा, प्राइस की प्राइस डे बाय डे क्या होने लगी, महँगाई कम होने लगी। To encourage the export and import of goods and services, हमारा जो मेन मोटिव था इनकरेज द एक्सपोर्ट, हम अपने कंट्री के अंदर मैन्युफैक्चर करें और उसको क्या करें, बाहर भेजें। और import of goods and services, वो गुड्स जो कैपिटल गुड्स थे, मशीनरी थे, बाहर से क्या करें, मंगाएँ, जिससे हम अपने देश के अंदर अधिक से अधिक मैन्युफैक्चरिंग कर सकें। इसमें हमारे दो चीज़ें थी, हमने लिबरल में क्या किया था, सबसे पहले इंडस्ट्रियल सेक्टर रिफॉर्म्स में हमने कुछ इसमें Liberalisation किया था। इसमें था गवर्नमेंट इंट्रोड्यूस, इसको हमने, जो इंडस्ट्रियल सेक्टर रिफॉर्म्स था वो जुलाई 1991 में इंट्रोड्यूस किया गया था। और इसमें किया क्या गया था, रिडक्शन इन इंडस्ट्रियल लाइसेंसिंग, हमने बाकी जो लाइसेंसिंग की प्रोसीजर थी उसको हमने क्या कर दिया, कम कर दिया, कुछ को छोड़ के, लीकर शराब को छोड़ करके, और जितने भी डिफेंस इक्विपमेंट थे उनको छोड़ के, उनके प्रोसीजर को छोड़ के बाकी सारे इंडस्ट्री के प्रोसीजर्स को हमने लिबरल कर दिया, मिनिमम कर दिया, आसान कर दिया, सरल कर दिया, जिसकी वजह से अधिक से अधिक हमारे देश के अंदर इंडस्ट्री खुलने लगे। Decrease the role of public sector, public sector, public sector के रोल को हमने क्या किया, कम किया। और इसको कैसे किया, हमने Privatisation में इसको या तो ट्रांसफर कर दिया, ओनरशिप दे दिया, या तो अपनी गवर्नमेंट जो है वो डिसइन्वेस्टमेंट की, कुछ अपने पोर्शन, कुछ शेयर क्या कर दिया, private पर्सन को बेच दिया। इस तरीके से हमने क्या कर दिया, जो पब्लिक सेक्टर का रोल था वो मिनिमम कर दिया, मिनिमाइज कर दिया, कम कर दिया।
इसके वजह से हमारे ग्रोथ और इंडस्ट्री सेक्टर जो डेवलप्ड होना चाहिए वो हुआ। इसमें फाइनेंशियल रिफॉर्म्स भी आए थे हमारे इंडस्ट्रियल रिफॉर्म्स के साथ साथ फाइनेंशियल रिफॉर्म्स में, जिसमें हमारे commercial bank, investment bank, stock exchange operations, foreign exchange market, इन सारी चीज़ें हमारे फाइनेंशियल सेक्टर रिफॉर्म्स में इंक्लूड होती है। और इनके लिए हमने क्या किया, change in the role of RBI, RBI के रोल को चेंज किया, यानी जितने भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट थी वो आरबीआई के प्लान्स, पॉलिसीज बिना उसके गाइडलाइंस के, बिना उसके सजेशंस के वो नहीं चल सकती थी। इस रिफॉर्म्स में क्या किया गया कि आप बहुत सारी चीज़ें, यानी हर चीज़ के लिए आपको आरबीआई के पास जाने की जरूरत नहीं है, बहुत सारे रिलैक्सेशन मिल गए कि आप खुद से भी क्या कर सकते हैं, डिसीजन ले सकते हैं, हर बार आरबीआई से पूछने की जरूरत नहीं है, हर एक छोटी छोटी चीज़ पूछने की जरूरत नहीं है। जितने भी हर एक पॉइंट के लिए हम आरबीआई के पास जाते थे, आरबीआई से हम लोग गाइड लाइन्स प्राप्त करते थे, वो सारी चीज़ें हम लोग क्या कर दिया, रिस्ट्रिक्शंस को हटा दिया। नेक्स्ट है हमारा ओरिजिन ऑफ private बैंक। हमने क्या किया कि जितने भी private बैंक्स थे उनको ओरिजिन किया, इंट्रोड्यूस किया, बढ़ाया हमारे कंट्री के अंदर। मेनली जो पब्लिक सेक्टर में जो हमारे पब्लिक गवर्नमेंट बैंक हुआ करती थी, अब हमने private सेक्टर्स को भी इंक्रीज किया, private सेक्टर को भी हमने क्या कि नहीं आप आकर के बैंकिंग सेक्टर में अपना इन्वेस्टमेंट करिए। नेक्स्ट है हमारा लगभग increase the limit of foreign exchange, लगभग 51% हमने, पहले बहुत कम था, अब 51% हमने फॉरेन इन्वेस्टमेंट की लिमिट को इंक्रीज कर दिया, 51% तक आ गए। और इस तरीके से हमारा फाइनेंशियली रिफॉर्म्स की वजह से हमारा जो इकोनॉमिक कंडीशन थी वो धीरे धीरे क्या होने लगा, सुधरने लगा। चलिए बात करते हैं हम लोग next, privatisation. Privatisation means transfer the ownership, management, control of public sector enterprises to the entrepreneur in the private sector. हमने पब्लिक सेक्टर के ओनरशिप को क्या ट्रांसफर कर दिया, private सेक्टर में, यानी कि डिसइन्वेस्टमेंट कर दिया। Transfer the ownership of public sector to private sector, from public sector to private sector. और इसमें हमने क्या किया, दो तरीके से किया ट्रांसफर। कैसे किया, transfer of ownership and management through government companies from the government to the private sector. Government sector से हमने क्या डायरेक्टली क्या कर दिया, private सेक्टर में उसको कन्वर्ट कर दिया, पहला चीज। दूसरा चीज हमने किया डिसइन्वेस्टमेंट के थ्रू। हमने क्या किया कि जो हमने पब्लिक सेक्टर में जो गवर्नमेंट पैसा लगाई थी वो अपना पैसा क्या कर ली, निकाल ली, जिसको बोलते हैं डिसइन्वेस्टमेंट। और वो पैसा private सेक्टर में क्या कर दी, जो उस शेयर को खरीदा वो private पर्सन को क्या कर दिया, उसने बेच दिया, डिसइन्वेस्टमेंट करके ओनरशिप को क्या किया, ट्रांसफर किया। दो तरीके से हम लोग प्राइवेटाइजेशन में क्या किए थे, कन्वर्ट किए थे। इसके क्या क्या मेन ऑब्जेक्टिव थे, क्यों हमने इसका किया, raising fund from the disinvestment. हमने डिसइन्वेस्टमेंट किया, जो आज की गवर्नमेंट भी कर रही है, लोग बोल रहे हैं कि ये सारी चीज़ें बेच रहे हैं, भाई बेच नहीं रहे हैं, तो डिसइन्वेस्टमेंट बोलते हैं। हमारे पास एक्स्ट्रा पैसा था, हमने किसी कंपनी में अपना पैसा लगाया, अब वहाँ से हमें जरूरत नहीं है, वहाँ से पैसा निकाल के कहीं और ज़्यादा जगह क्या करना है, हमको इन्वेस्ट करना है, उसको बोलते हैं डिसइन्वेस्टमेंट।
अब डिसइन्वेस्टमेंट के थ्रू गवर्नमेंट ने क्या किया, पैसा निकाला और उसको वहाँ पे यूटिलाइज किया जहाँ पे मैक्सिमम नेसेसिटी थी। आज की गवर्नमेंट भी वही काम कर रही है, लेकिन विपक्ष वाले क्या कर रहे हैं, बेच रहे हैं पूरी चीज़ को। चलिए बढ़ते हैं आगे। Improving the financial condition of the government, क्योंकि गवर्नमेंट के पास अगर पैसा नहीं रहेगा तो वो पब्लिक एक्सपेंडिचर नहीं कर पाएगी। तो इस वजह से भी हमने क्या किया, डिसइन्वेस्ट किया। Bring the healthy competition with an economy, healthy competition, सिर्फ private सेक्टर, सिर्फ पब्लिक सेक्टर अगर रहें तो दिक्कत होगी, और बहुत सारे अगर private सेक्टर भी होंगे तो आपस में एक कंपटीशन करेंगे और कोई भी मोनोपोली कंट्रोल मार्केट पे नहीं कर पाएगा, जिससे हमारे देश में इन्फ्लेशन से बची रहेगी, महँगाई बहुत ज़्यादा नहीं होगा और एक प्राइस का बैलेंसिंग लेवल मेंटेन रहेगा। Making way for the foreign direct investment, FDI में आप डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं थ्रू द Privatisation. तो इस तरीके से जिससे हमारा बाहर, बाहर के करेंसी भी हमारे कंट्री के अंदर आए, बाहर के लोग हमारे इकोनॉमी में इन्वेस्ट कर पाए, इसलिए हमने फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट किया। तो इस तरीके से हमने क्या किया, भारत के इकोनॉमी में ग्रोथ और डेवलपमेंट करने की कोशिश की। चलिए बढ़ते हैं आगे हम लोग Globalisation, इसका थर्ड पार्ट है। Globalisation क्या किया, globalisation means integrating the national economy with the world economy. अपने नेशनल इकोनॉमी को वर्ल्ड इकोनॉमी में through removal of barriers on international trade and capital movement, जितने भी हमारे बैरियर्स थे उसको हटा करके हमने अपने नेशनल मार्केट को, नेशनल इकोनॉमी को वर्ल्ड इकोनॉमी में क्या किया, कन्वर्ट किया। जाइए आप पूरे वर्ल्ड लेवल पे बिजनेस करिए, ट्रेड करिए, व्यापार करिए और वहाँ से जितना हो सके पैसा हमारे कंट्री के अंदर लेके आइए, प्रॉफिट अर्न करिए, जिससे हमारे इकोनॉमी का ग्रोथ हो जाए। तो सिंपल है, क्या किया हमने Globalisation में, integrating the national economy with the world economy. इस तरीके से through removal of all the barriers, जितने भी हमारे बैरियर्स रुकावटें थी उसको हटा दिया गया। भाई चलिए आप बहुत सारे प्रोसीजर करते थे, थोड़ा बहुत प्रोसीजर करिए और वर्ल्ड लेवल पे आप व्यापार करिए। सबसे पहले चीज हमारा increasing in equity limit of foreign investment, सबके लिए बराबर इक्विटी लिमिट कर दिया गया, बराबर लिमिट कर दिया गया। Long term trade policy, short term में हमारा दिक्कत होता, लॉन्ग टर्म हमने ट्रेड पॉलिसी बनाया, लंबे समय तक हमने इस रिमूवल को हटाए रखा, इस बैरियर्स को हटाए रखा, जिससे हमारे इंटरनेशनल मार्केट में भी हमारा दबदबा। रिडक्शन इन टैरिफ, हमने क्या किया, टैरिफ यानी टैक्सेस में रिडक्शन किया, जितने बैरियर्स थे, जितने भी हमारे एक्सपोर्ट ड्यूटी लगते थे उसमें हमने क्या किया, बहुत सारे रिडक्शन किया, जिससे global मार्केट में हमारा, हमारे कंपनी का, हमारे गुड्स सर्विसेज का वर्चस्व हो सके। आइए बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन, डब्ल्यूटीओ के बारे में बात करते हैं। डब्ल्यूटीओ का जो हेडक्वार्टर है जनेवा स्विट्जरलैंड में है।
इसका पहला नाम जो पहले था वो गेट था, general agreement on trade and tariff, जो कि इसको एस्टेब्लिश किया गया था 1948 में और इसके साथ सिर्फ 23 कंट्रीज इन्वॉल्व थी, जुड़ी हुई थी। बट 1995 में इसका नाम चेंज करके बना दिया गया वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन। और आज इसके जो मेंबर्स हैं 164 मेंबर्स हैं टोटल। डब्ल्यूटीओ के जो मेंबर्स हैं 164 मेंबर्स हैं। अभी अफगानिस्तान रिसेंट में इसका मेंबर बना है। इसका जो हेडक्वार्टर मैंने बताया जेनेवा स्विट्जरलैंड में है। इसके कुछ मेजर फंक्शंस हैं, इसके बारे में थोड़ा सा हम लोग पढ़ते हैं। इन्होंने क्या किया, फैसिलिटेट इंटरनेशनल ट्रेड को फैसिलिटेट किया, tariff and non tariff barriers को इन्होंने मेंटेन किया, जिससे स्मूथली वर्ल्ड लेवल पे हर एक कंट्री अपना व्यापार ट्रेड कर सके बिना किसी रुकावट के। सेकेंड इसका जो फंक्शन था to establish the rule based trading. Rule based trading, इसने रूल्स रेगुलेशंस पूरे अच्छे तरीके से बनाए, जिसके थ्रू जिससे कोई भी कंट्री जहां पे आप व्यापार करना चाहते हैं वो आपको रिस्ट्रिक्शंस ना करे, क्योंकि उसके अकॉर्डिंग अच्छे smooth plans and policy world trade organisation ने बना के दिया, जिसे आप किसी भी कंट्री में इजीली व्यापार कर सकते हैं बिना किसी बैरियर्स के। To enlarge the production and trade of services, इसका मेन फंक्शन है आप अधिक से अधिक प्रोडक्शन और ट्रेड सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हैं वर्ल्ड वाइड, पूरे कंट्री में, पूरे देश में, पूरे यूनिवर्स में। To ensure the optimum utilization of world resources, दुनिया के रिसोर्सेज को बेहतरीन तरीके से यूटिलाइज करने का काम जो कराया वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन ने, क्योंकि अगर हम एक कंट्री में बहुत सारी रिसोर्सेज अवेलेबल होती हैं बट वो रिसोर्सेज दूसरे कंट्री में अवेलेबल नहीं होती है, through the world trade organisation हम ट्रेड के ऑर्गेनाइजेशन यानी ट्रेड के थ्रू, व्यापार के थ्रू हम अपने रिसोर्सेज को दूसरे कंट्री में यूटिलाइज कर सकते हैं। यानी पूरे भारत, पूरे देश, पूरी दुनिया के जितने भी रिसोर्सेज हैं, हम जब से Globalisation नहीं हो पाएगा, एक कंट्री से दूसरे कंट्री आपस में व्यापार नहीं करेगी, तब तक हम अपने रिसोर्सेज को फुली यूटिलाइज नहीं कर सकते हैं। वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन ने क्या किया कि आप पूरे देश में अपने रिसोर्सेज का यूटिलाइज करिए, अपने सामान एक्सपोर्ट करिए, इंपोर्ट करिए। नेक्स्ट है हमारा टू प्रोटेक्ट द इन्वायरमेंट. इसका रूल और पॉलिसी में eco friendly manufacturing system, trading system available रहता है। आप इन्वायरमेंट को डिग्रेडेड करके, डिस्ट्रॉय करके आप कोई भी ट्रेड और बिजनेस नहीं कर सकते। तो हमारा जो डब्ल्यूटीओ है वो हमारे इन्वायरमेंट को भी सेव करता है, प्रोटेक्ट करता है। इसके फंक्शंस हैं। इस चैप्टर से बस इतना ही। इसमें जितने भी चाहिए शॉर्ट में नोट्स हमने लिख दिया है, बना दिया है। आपको चाहिए, आप अगर इसको चाहो तो।